नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Cricbrain यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करेंगे दिल्ली कैपिटल्स और गुजरात जायंट्स के बीच जो नेक्स्ट आईपीएल का मैच खेला जाएगा उसके बारे में। dream11 की टीम भी देखेंगे और हर एक डिफरेंट सेक्शन कवर करेंगे, कौन सा डिफरेंट प्लेयर आज हमें विन करा सकता है, कैप्टन वाइस कैप्टन की क्या बेहतर चॉइस है। दिल्ली की सरफेस है, 200 वाली सरफेस है। लास्ट मैच अगर आपने देखा हो तो क्या एक बार फिर से बहुत बढ़िया यहाँ पे बैटिंग होते हुए नजर आ सकती है। सब कुछ हम डिस्कस करने वाले हैं। इसके अलावा लास्ट मैच अगर आपको याद हो, मुंबई और आरआर वाला मैच, उस मैच के अंदर कैप्टन तो हमने हार्दिक पांड्या को किया था जिन्होंने ज़्यादा कुछ खास नहीं कर पाए। बाकी आज जो डिफरेंट प्लेयर मैंने आपको ट्राई किया था, जो डिफरेंट प्लेयर हमारी टीम के अंदर था, संदीप शर्मा, उन्होंने 5 विकेट निकाल के एक तरफा विनिंग कराई है। आज के मैच में डिफरेंट प्लेयर क्या हो सकता है या कैप्टन वाइस कैप्टन से भी हम मैच जीत सकते हैं, सब कुछ हम वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे, तो वीडियो स्किप मत करना। कुछ हेल्पफुल अगर आपको लग रहा है, कुछ सीखने को मिल रहा है, लगातार विनिंग्स हो रही है, तो आप वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। इसके अलावा अगर टेलीग्राम का पार्ट नहीं बने हो तो टेलीग्राम पे आ जाओ यार। लगातार दो women matches के अंदर भी क्लीन स्वीप हम करके आ रहे हैं। पाकिस्तान वुमेन और वेस्ट इंडीज़ वुमेन के बीच रिसेंटली एक सीरीज चल रही है, ओडीआई सीरीज है, दो मैचेस हो चुके हैं और जब तक ये वीडियो अपलोड होगा थर्ड मैच भी कंप्लीट हो जाएगा। उसकी टीम मैं आपको टेलीग्राम पे देता हूँ, दो के दो मैचेस में बहुत बढ़िया विनिंग्स की है, तो टेलीग्राम पे आ जाना, डिस्क्रिप्शन से भी आ सकते हो, कमेंट सेक्शन से भी आ सकते हो। शुरुआत करेंगे हम पिच रिपोर्ट के साथ। तो एक बार फिर से अरुण जेटली क्रिकेट स्टेडियम में ये मैच खेला जाएगा जो कि दिल्ली में है और इस साल का ये दूसरा मैच है इस पिच के ऊपर। और लास्ट मैच में बने हैं बहुत सारे रन भाई, बहुत सारे रन्स बने हैं और साथ ही साथ स्पिनर्स को जनरली हेल्प रहती है, लेकिन लास्ट मैच की अगर हम बात करें जो इसी साल खेला गया है, वहाँ पे पेसर्स ने भी ठीक ठाक विकेट्स निकाले हैं। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर 167 है, लेकिन मैं उम्मीद कर रहा हूँ यार दोनों ही टीम थोड़ा कमबैक करने को देखेगी और जो भी टीम फर्स्ट बैट कर रही है ना एटलीस्ट 180 प्लस इस, इस वेन्यू के ऊपर बनाना चाहेगी, क्योंकि लास्ट मैच आप देखो यार हैदराबाद ने 266 बना दिए। दोनों ही टीम टेबल में थोड़ा बॉटम पे बनी हुई है, इसलिए बहुत ज़्यादा उम्मीद मैं नहीं कर रहा हूँ कि 200-250 बनेंगे। हालांकि 200 के आसपास दोनों ही टीम पहुंचने का दमखम रखती हैं, खासकर दिल्ली जिनकी बैटिंग थोड़ी बढ़िया चल रही है, बॉलिंग एक मैच में अच्छी चली है, एक मैच में ख़राब भी चली है। और हेड टू हेड जो मैच हुआ था ना दिल्ली और गुजरात का, उस मैच के अंदर दिल्ली ने बहुत ही कमाल की बॉलिंग की थी, एट्टी नाइन के आसपास उन्होंने ढेर कर दिया था सामने वाली टीम को। यहाँ पे देख सकते हो आठ, आठ विकेट पेसर्स निकाले, 8 विकेट स्पिनर ने। उसके पहले लास्ट ईयर 223 बना था, उसके पहले 167 बना था। तो तीनों मैचेस आप देखें तो बढ़िया स्कोर हो रहा है, साथ ही साथ पेसर्स के साथ स्पिनर्स को भी हेल्प है, दोनों ने बढ़िया विकेट्स यहाँ पे निकाल के रखे हुए। चलिए हेड टू हेड जो मैंने आपको अभी बताया 89 केवल गुजरात बना पाई थी और दिल्ली ने बहुत बढ़िया तरीके से चेज किया, रन रेट काफ़ी बूस्ट कर लिया था, हालांकि विकेट्स इनके भी गिर गए थे। यहाँ पे अगर आप देखें तो राशिद खान 31 रन 1 विकेट, संदीप वॉरियर ने दो विकेट निकाले, स्पेंसर जॉनसन ने एक विकेट, मुकेश कुमार, ट्रिस्टन स्टब्स और ईशांत शर्मा दो दो विकेट, तीन विकेट्स निकाले हुए थे यहाँ पे इन प्लेयर्स ने। चलिए आज के मैच में बढ़ते हैं और दिल्ली की पॉसिबल इलेवन से शुरुआत करते हैं। तो यहाँ से चेंजेस की उम्मीद मुझे नहीं है यार, क्योंकि लास्ट मैच में बढ़िया किया है। और हेड टू हेड की मैं बात करूँ, लास्ट जो हेड टू हेड था आपने देखा 89 को होल्ड आउट कर दिया। तो आज के मैच में भी चेंजेस नहीं बनते। लास्ट मैच में टीम ने नॉर्किया को खिलाया था लेकिन कुछ ज़्यादा खास नहीं कर पाए, तो एक बार फिर से टीम सोच सकती है ईशांत शर्मा के बारे में। चलिए शुरुआत करें पृथ्वी शॉ के साथ, तो 24 का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म आप देखें, ठीक है रिसेंट फॉर्म, लेकिन खेल यार इंप्रूव तो हुआ है, लेकिन जिस तरीके से पहले बैटिंग करते थे आ, कुछ मैचेस में चलते हैं, कुछ मैचेस में जल्दी आउट हो जाते हैं, कंसिस्टेंट थोड़े कम देखने को मिल रहे हैं। तो आज के मैच में मैं फ़िलहाल तो टीम में नहीं ले पा रहा हूँ यार, मैं थोड़ा और भरोसे वाले प्लेयर्स के साथ जाना चाह रहा हूँ जो लगातार अच्छा करता है। लगातार कोई प्लेयर अगर तीस रन भी बनाता है ना तो आपकी टीम ख़राब नहीं होगी, लेकिन एक प्लेयर अगर एक मैच में चालीस पचास बना देता है, दूसरे मैच में दस के नीचे आउट हो जाता है, तो आपकी टीम में थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। तो मेरे पास फिलहाल नहीं है। डेविड वार्नर चालीस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म आप देखो, शुरुआत बहुत बढ़िया हुई थी लेकिन पिछले चार मैचेस ख़राब हैं और ये तीन मैचेस के बाद एक मैच में ड्रॉप किया गया था, उसके बाद एक और मैच ख़राब हो गया है भाई। और प्लेयर बहुत अच्छा है, एवरेज देखो ज़रा आप, चालीस के ऊपर एवरेज है। आज के मैच में भी मैं उम्मीद कर रहा हूँ कम बैक होगा भाई, बिल्कुल कम बैक होगा। कैप्टन वाइस कैप्टन भी आज के मैच में आप ट्राई कर सकते हो, कैप्टन नहीं रखना चाह रहे हो एटलीस्ट वाइस कैप्टन ट्राई करना। पचास प्लस की मैं उम्मीद कर रहा हूँ। डेविड वार्नर तीन चार मैचेस में लगातार शांत रहते नहीं है, खासकर आईपीएल जैसे टूर्नामेंट में। फ्रेशर मैकगर फोर्टी सिक्स का एवरेज, रिसेंट फॉर्म आप देखो बढ़िया चल रहा है, अच्छा कर रहा है बंदा, और फेल होते होते भी बीस तीस रन तो बना ही जाता है भाई, इतने ताबड़तोड़ शॉट्स लगाता है, आपने बीबीएल के अंदर भी देखा होगा। ऑस्ट्रेलिया के लिए तो अभी तक खेले नहीं है। आज के मैच में मैं उम्मीद कर रहा हूँ बहुत बड़ी पारी की नहीं, क्योंकि सामने राशिद खान भी हैं, नूर अहमद भी हैं, मोहित शर्मा भी हैं, तो ऐसा नहीं कि गुजरात के पास बॉलिंग नहीं है। लास्ट मैच देखो 89 बनाए थे लेकिन फिर भी चार विकेट दिल्ली के भी उन्होंने गिरा लिए थे। तो आज मैं उम्मीद कर रहा हूँ ट्वेंटी के आसपास स्कोर होगा, तो कैप्टन वाइस कैप्टन मैं किसी भी हालत में नहीं कर रहा हूँ। पच्चीस परसेंट लोग इनको कैप्टन तक कर दे रहे हैं, आप टीम में रखो, कैप्टन वाइस कैप्टन मत करो। ऋषभ पंत की बात करें, लगातार बढ़िया फॉर्म चल रहा है, चालीस पचास चालीस प्लस वाली पारियाँ लगातार देखने को मिल रही हैं, और आज के मैच में फिर से आप उम्मीद कर सकते हो बढ़िया बैटिंग करेंगे, वाइस कैप्टन करना है आप कर सकते हैं। मेरी टीम में फिलहाल वाइस कैप्टन नहीं है, टीम के अंदर रहेंगे। ट्रिस्टन स्टब्स कमाल का प्लेयर है यार, एक मैच के अंदर बॉलिंग भी दी थी और सामने वाली टीम के अगेंस्ट ही दो विकेट ले गए थे। बॉलिंग से थोड़ी कम उम्मीद करना, कभी मिलेगी कभी नहीं मिलेगी, अगर कप्तान एक्सपेरिमेंट करना चाहेगा तो मिल जाएगी, एक्सपेरिमेंट किया था दो विकेट ले गए थे। आज के मैच में बैटिंग के तौर पे आप रख सकते हो, खासकर फर्स्ट बैट के अंदर। हालांकि गुजरात थोड़ा बदला लेना चाहेगी, तो अगर गुजरात की भी फर्स्ट बैट आ रही है ना, एटलीस्ट डेढ़ सौ प्लस तो वो बनाना चाहेगी, डेढ़ सौ प्लस भी नहीं आ रही, एक सौ अस्सी के ऊपर तो बनाना चाहेगी जिस हिसाब का ये वेन्यू है, ठीक है। तो वहाँ पे ट्रिस्टन स्टब्स की जो बैटिंग है चेसिंग में भी आ सकती है। ललित यादव नहीं है टीम के अंदर, अक्षर पटेल को रखूंगा भाई मैं दोनों कंडीशन में, थोड़ी बहुत बैटिंग प्लस चार ओवर्स हैं, कुछ ना कुछ कर देंगे। और इस पिच पे स्पिनर्स ने भी अच्छा खासा किया है। कुलदीप यादव भी डेफिनेटली टीम में रहेंगे। ग्रैंड लीग की एक आध टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर लेना, पिच पे स्पिनर्स को भी ठीक ठाक तरीके से सपोर्ट है। कुलदीप जब चलते हैं तीन चार विकेट ले जाते हैं, ये देखो भाई चार विकेट लास्ट मैच में, उसके पहले तीन विकेट। नेक्स्ट बात करें मुकेश कुमार, फर्स्ट बॉल आ रही है तो मेरे पास रहेंगे क्योंकि वहाँ डेथ में टीम देख रही है और डेथ में पूरे दो ओवर्स मिल रहे हैं भाई। लास्ट मैच अगर आपने देखा हो पूरे दो ओवर्स इनको मिले, पूरे मैच में पिटाई हुई, फाइनली एक विकेट इनको लास्ट ओवर में मिल गया। नॉर्किया के साथ मुकेश कुमार डेथ ओवर्स डालते हुए नजर आ रहे हैं। इसके अलावा खलील अहमद मेरे पास रहेंगे, फर्स्ट बॉल आ रही है तो सेकंड बॉल आ रही है तो मैं ड्रॉप करूंगा, फिर मुझे सामने वाली टीम से भी बॉलर्स लेने हैं और थोड़े बैट्समैन के साथ मैं जा रहा जाऊँगा। एनिक नोकिया फर्स्ट बॉल में कंपलसरी है और हालांकि सेकंड में भी रख सकते हो, लेकिन फॉर्म कुछ बहुत ज़्यादा कमाल का चल नहीं रहा है, तो चेजिंग में पीछे बॉलिंग में आप ड्रॉप करके चल सकते हो। चलिए यहाँ पे अब हम बात करें गुजरात की पॉसिबल इलेवन, तो लगभग इस तरीके की रहेगी। लास्ट मैच में इन्होंने भी विन कर लिया है, काफ़ी बढ़िया तरीके से चेस किया है। आज के मैच में हम उम्मीद कर रहे हैं ज़्यादा चेंजेस ये टीम भी नहीं करना चाहेगी। चलिए शुरुआत करें रिद्धिमान साहा के साथ, तो चौबीस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म आप देखो खराब चल रहा है यार, लगातार टीम मौका दे रही है लेकिन फिर भी आप बीस पच्चीस के स्कोर पे आउट हो जा रहे हो। आज के मैच में एकदम डिफरेंट अगर आपको जाना है तो ही आप रिद्धिमान साहा को रखो, अदरवाइज यार मुझे थोड़ी फिर से कम उम्मीद है क्योंकि सामने वाली टीम के पास शुरुआत में काफ़ी बढ़िया बॉलर है। हैदराबाद की बैटिंग बहुत अच्छी चली है, लेकिन क्या गुजरात की बैटिंग बहुत अच्छी चली है? नहीं चली है भाई। और तो आज के मैच में फिर से थोड़े से बॉलर्स आपके काम आ सकते हैं दिल्ली के, और वहाँ हो सकता है साहा का विकेट जल्दी गिर जाए। ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना, बंदा चला नहीं है, चलने के चांसेस तो हैं। ग्रैंड लीग में रखना, स्मॉल लीग में मैं तो जगह नहीं बना पाया हूँ। शुभमन गिल की बात करें, लगातार बढ़िया करते हैं और आप देख भी लो रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी बढ़िया नज़र आ रहा है। कैप्टन की सबसे बेहतर चॉइस है, कैप्टन नहीं रखना, हल्का सा डिफरेंट जाना है तो वाइस कैप्टन आप रख सकते हो। साई सुदर्शन टीम के अंदर बिल्कुल रहेंगे, तीस पैंतीस रन आसानी से बनाते हैं, आसानी से। काफ़ी सारे लोग शुरुआत में तो इनको ड्रॉप करते थे, अब कोई ड्रॉप नहीं करता है। बाकी कैप्टन वाइस कैप्टन की भी बेहतर चॉइस नहीं है यार, क्योंकि तीस चालीस रन के आसपास सेट होकर अपना विकेट दे ही रहे हैं। आज हो सकता है थोड़ी बड़ी पारी आ जाए, इसलिए ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना। डेविड मिलर यार नहीं है यार फिलहाल टीम के अंदर, फॉर्म ज़्यादा खास नहीं चल रहा है। आज कम हो सकता है अगर फर्स्ट बैट आ रही है। उमर ज़ाई मेरे पास रहेंगे, दो से तीन ओवर्स मिल रहे हैं और बैटिंग आप उम्मीद कर सकते हो बीस के आसपास रन्स और एक आध विकेट अगर मिल जाता तो बढ़िया रहेगा। राहुल तेवतिया नहीं है टीम के अंदर, शाहरुख खान भी नहीं है, राशिद खान दोनों कंडीशन में हमारे पास रहेंगे, बैटिंग भी बढ़िया कर लेते हैं और इस साल ज़्यादा खास बैटिंग गुजरात की चल नहीं रही तो इनको बैटिंग मिल जाती है। लास्ट मैच भी देखो तीन रन अनफॉर्चुनेटली आउट हो गए, उसके पहले इकतीस बनाया, उसके पहले चौबीस बनाया, तो बैटिंग भी थोड़ी मिल रही है, साथ ही साथ बॉलिंग से इस पिच के ऊपर हेल्प है। तो राशिद खान एक वाइस कैप्टन की डिफरेंट चॉइस तो बन रहे हैं, अगर आप कर पाओ तो आप कर सकते हो। आर साई किशोर फिलहाल नहीं है टीम में, बाकी लास्ट मैच में यार बहुत कमाल का प्रदर्शन कर दिया, तो टीम आज के मैच में भी जाने वाली है। नूर अहमद की बात करें, फर्स्ट बॉल आ रही है तो मेरे पास है, अदरवाइज थोड़ी कम उम्मीद है भाई, कम उम्मीद है, क्योंकि इस पिच पर रन्स बहुत ज़्यादा पड़ते हैं, बहुत रन्स पड़ते हैं और हो सकता है टीम थोड़े से चेंजेस करके एक्स्ट्रा पेसर को लाना चाहे किसी एक स्पिनर को ड्रॉप करके, क्योंकि तीन तीन यहाँ पे क्वालिटी स्पिनर आपको देखने को मिल रहे हैं। संदीप वॉरियर नहीं है टीम के अंदर, टीम ज़्यादा प्रेफरेंस देती नहीं है और उतना बेहतर किया भी नहीं है। मोहित शर्मा रहेंगे यार, मोहित शर्मा को काफ़ी सारे लोग ड्रॉप कर देते हैं। फर्स्ट बॉल आए चाहे सेकंड बॉल आए, दोनों कंडीशन में रख सकते हो। सेकंड बॉल में अगर ड्रॉप करना है तो दिल्ली का एक्स्ट्रा बॉलर आप बढ़ा सकते हो। फिलहाल मेरी टीम के अंदर मोहित शर्मा रहेंगे, ठीक है। कैप्टन वाइस कैप्टन की अगर हम बात करें तो शुभमन गिल, डेविड वार्नर, ऋषभ पंत तीन बेहतरीन चॉइस है, जिसमें से मैं शुभमन और वार्नर के साथ जाना चाह रहा हूँ। वार्नर को बहुत कम लोग बैक कर रहे हैं, जो लोग वार्नर को जानते हैं ना भाई, आज के मैच में कैप्टन भी कर लेना। मैं या तो कैप्टन या तो वाइस कैप्टन जरूर करूंगा, स्मॉल लीग में भी और ग्रैंड लीग की भी कुछ टीम्स के अंदर मैं बिल्कुल ट्राई करूंगा। बढ़िया प्लेयर है, आज कम बैक के पूरे चांसेस हैं। डिफरेंट अगर आपको जाना है तो राशिद खान, कुलदीप यादव, ट्रिस्टन स्टब्स, तीन डिफरेंट कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस है। अब फिक्स प्लेयर्स अगर हम देखें तो Rishabh Pant wicket keeping section से, शुभमन गिल, डेविड वार्नर, साई सुदर्शन, अक्षर पटेल, कुलदीप यादव और राशिद खान। ये जो आपको दिख रहे हैं लगभग सात प्लेयर्स, ये आपको मैक्सिमम टीम के अंदर ट्राई करना है। डिफरेंट किन प्लेयर्स को हम ट्राई कर सकते हैं, जैसे लास्ट मैच में संदीप शर्मा ने विन करा है, आज के मैच में कौन सा प्लेयर हमें विन करा सकता है। पहला नाम है ट्रिस्टन स्टब्स, मोहित शर्मा, उमरजाई, खलील अहमद और पृथ्वी शॉ। पांच प्लेयर्स थोड़े से डिफरेंट है। अब हम देख लेते हैं कंडीशन के अकॉर्डिंग कौन सा बड़ा प्लेयर आपको धोखा दे सकता है, जिससे अगर आप स्मॉल लीग में रिस्क नहीं ले पा रहे हो तो एटलीस्ट ग्रैंड लीग में ड्रॉप करके चल सकते हो। पहला नाम है मोहित शर्मा भाई। मोहित शर्मा क्यों? मोहित शर्मा फर्स्ट बॉल में तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, सेकंड बॉल में कई बार उतने विकेट्स नहीं मिलते हैं। तो अगर फर्स्ट बॉल है तो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि वहाँ डेथ में पूरे ओवर्स डालते हैं। सेकंड बॉल में अगर गुजरात ने फिर से डेढ़ सौ, एक सौ साठ के आसपास स्कोर बनाया तो दिल्ली की बैटिंग भी काफ़ी बढ़िया चल रही है, वो आसानी से चेस कर जाएगी, वहाँ ड्रॉप करना फर्स्ट बॉल में इंपॉर्टेंट है। आप लोग सोच रहे होंगे यहाँ ट्रम्प प्लेयर में भी लिखा है और फ्लॉप में भी लिखा है, फ्लॉप लिखा है सेकंड बॉल के अंदर क्योंकि सेकंड बॉलिंग में उतना बेहतर नहीं करते। इसके अलावा फ्रेशर मैकगर्क फर्स्ट बैट अगर आती है तो मैं थोड़ी कम उम्मीद कर रहा हूँ और जीटी थोड़ा कम बैक करने को देखेगी, लगातार बंदा अच्छा कर रहा है, कहीं ना कहीं थोड़ा सा डाउट बना हुआ है कि आज अपना विकेट थोड़ा जल्दी दे देंगे। इसके बावजूद स्मॉल लीग में तो हम रख रहे हैं, फालतू का रिस्क नहीं लेना है, ग्रैंड लीग में जरूर आप ड्रॉप करके चल सकते हो। अब हम देख लेते हैं हमारी टीम। उसके पहले वीडियो हेल्पफुल लग रहा है, पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हो। चलिए दोस्तों, अब हम देखेंगे हमारी स्मॉल लीग की टीम। उसके पहले अगर आप टेलीग्राम पे नहीं आए तो टेलीग्राम चैनल का पार्ट बन जाओ यार। फाइनल जो टीम एंड अपडेट के साथ वो मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर करता हूँ। women matches का भी मैंने शुरुआत में बताया था, जो women matches होते हैं उनकी टीम भी मैं टेलीग्राम पे आपको डायरेक्ट दे देता हूँ। लास्ट मैच भी देख लो यार, एक से दो दिन पहले लास्ट वुमेन मैच हुआ था, उसकी विनिंग्स भी मैं आपको दिखा देता हूँ। बाकी आप देख रहे हो और विनिंग स्क्रीनशॉट लगातार आईपीएल में भी बढ़िया विनिंग्स हो रही है। लास्ट मैच का भी मैं आपको बताऊंगा। इस मैच के अंदर बढ़िया रिजल्ट हमारा रहा है, क्लीन स्वीप हमने किया है। और यहाँ पे अगर आप देखें लगभग सारे प्लेयर्स काफ़ी बढ़िया हमने सेट किए हुए थे अपनी टीम के अंदर। कुछ लोगों ने सिद्रा अमीन और बिस्मा मारूफ किसी एक को ड्रॉप करके जेदा जेम्स को अपनी टीम के अंदर रखा था और कुछ लोगों ने हेनरी को वाइस कैप्टन किया था। निदा ने चार विकेट निकाले और बढ़िया इस मैच के अंदर हमारी विनिंग्स हुई। इसके अलावा अगर आप देखें लास्ट मैच, तो लास्ट मैच में भी तगड़ी विनिंग्स हुई है क्योंकि संदीप शर्मा हमारी टीम के अंदर थे, पाँच विकेट उन्होंने निकाले। कैप्टन साहब ने ज़्यादा कुछ नहीं किया, हालांकि काफ़ी सारे लोगों के कैप्टन सूर्या थे और सूर्या से थोड़े से ज़्यादा पॉइंट्स या लगभग आसपास पॉइंट्स हार्दिक पांड्या के रहे हैं, तो ज़्यादा फर्क पड़ा नहीं है। इसके अलावा दोस्तों मैं अगर आपको बात बताऊँ तो यार स्मॉल लीग मेरा किस ऐप में इन्वेस्टमेंट हो रहा है, ये कौन सा ऐप है भाई? स्मॉल लीग में मैं Bat ball11 में खेलता हूँ, जहाँ टेन प्लस वन कॉम्बिनेशन में लगातार बढ़िया विनिंग्स हो रही है, ठीक है। बाकी आप ऐसी क्या खास बात है भाई, कंपटीशन बहुत कम देखने को मिल रहा है। जो अपोजिशन है ना, कुछ ना कुछ जरूर रिस्क लेता है और वहाँ पे हम ज़्यादातर विन कर लेते हैं। तो अगर आप भी लो कंपटीशन में खेलना चाहते हैं तो Bat ball11 पे साइन अप कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में लिंक है, ठीक है। लिंक से डाउनलोड करने का क्या फ़ायदा है, हर आईपीएल के मैच में आपको पच्चीस हज़ार का फ्री गिव अवे मिल रहा है। लिंक से डाउनलोड करोगे तो गिव अवे का पार्ट भी आप बन सकते हो। चलिए टीम भी मैं आपको बता देता हूँ किस तरीके की मैंने टीम यहाँ पे बना के रखी है। अगर आप फिलहाल टीम देखेंगे तो फिलहाल Bat ball11 के अंदर मैंने ये टीम बनाई है। बाकी जो अपडेटेड टीम रहेगी इस ऐप की वो मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। डिस्कशन कर लेते हैं और विकेट कीपिंग सेक्शन से शुरुआत करें तो विकेट कीपिंग में मेरे पास ऋषभ पंत है, रिद्धिमान साहा के साथ जो लोग जाना चाह रहे हैं तो चले जाओ यार। बाकी लास्ट मैच में दिल्ली के बॉलर्स ने बहुत ज़्यादा परेशान किया है। शुभमन गिल का फॉर्म तो अच्छा चल रहा है, रिद्धिमान साहा का फॉर्म उतना बेहतर नहीं चल रहा है, इसलिए मैं नहीं रख रहा हूँ। डिफरेंट वाले लोग बिल्कुल ट्राई कर लेना। शुभमन गिल हमारे पास रहेंगे। डेविड वार्नर, साई सुदर्शन के साथ भी मैं जा रहा हूँ। ट्रिस्टन स्टब्स बढ़िया ऑप्शन है आज के मैच में भी, बैटिंग सरफेस है। गुजरात अगर बड़ा टोटल बनाता है तो स्टब्स की बैटिंग आएगी और हो सकता है सामने वाली टीम के अगेंस्ट दो विकेट भी लिए थे तो फिर से एक आध ओवर के लिए ऋषभ पंत इनको मौका दे दें। फ्रेशर मैकगर के साथ भी मैं जा रहा हूँ, थोड़े एक्स्ट्रा बैट्समैन को ले रहा हूँ क्योंकि पिच पे बैट्समैन को बहुत ज़्यादा सपोर्ट है। एक डिफरेंट प्लेयर मैं आपको बताता हूँ, अगर फर्स्ट बैट आ रही तो पृथ्वी को रख लेना, या फिर फर्स्ट बैट गुजरात की है तो डेविड मिलर को रख लेना। आप किसकी प्लेस पे रखना है, या तो आप फिर ट्रिस्टन स्टब्स की प्लेस पे रिस्क लें या आप फ्रेशर मैकगर की प्लेस पे ले सकते हो। फिलहाल मैं स्मॉल लीग में तो रिस्क नहीं ले रहा हूँ। ऑलराउंडर सेक्शन से अगर हम बात करें तो अक्षर पटेल हमारे पास है, उमरजाई हमारे पास है। उमरजाई को ड्रॉप करना चाह रहे हो तो उमरजाई की प्लेस पे भी ले सकते हो। हालांकि उमरजाई यार मौका डबल डबल है और बैटिंग बॉलिंग दोनों से मौका मिल रहा है, अभी तक परफॉर्म नहीं किया, आज हो सकता है थोड़ा बढ़िया कर दें। बॉलिंग सेक्शन से कुलदीप हमारे पास है, राशिद खान हमारे पास है और मोहित शर्मा हमारे पास है। फर्स्ट बॉल आती है तो मोहित शर्मा है, अगर फर्स्ट बॉल आ रही है डीसी की तो मैं खलील अहमद या मुकेश कुमार किसी एक को ज़रूर ट्राई करना चाहूँगा। मुकेश को डेथ में ओवर्स मिलते हैं और खलील शुरुआत में बढ़िया मूवमेंट देते हुए नजर आते हैं, ठीक है। उस कंडीशन में अगर दोनों को रखना है तो उमरजाई पे रिस्क लेके आप दोनों को भी अपनी टीम के अंदर रख सकते हो। इसके अलावा नूर अहमद आज उतनी बेहतर चॉइस मुझे लग नहीं रहे हैं, लास्ट मैच में बहुत अच्छा किया है। आर साई किशोर के साथ भी मैं नहीं जा पा रहा हूँ, इनको थोड़ा आप ग्रैंड लीग में रोटेट करके अपनी टीम बना सकते हो, ठीक है।
कैप्टन मैं कर रहा हूँ शुभमन गिल को, वाइस कैप्टन मैं जाने वाला हूँ डेविड वार्नर के साथ। अगर आप देखो तो 20% लोग फ्रेशर मैकगर को भी रख रहे हैं। आज मुझे थोड़ी उम्मीद कम है, इसलिए मैं भरोसे वाले प्लेयर्स के साथ जाना चाह रहा हूँ। अगर आपको रख, लगता है कि फ्रेशर मैकगर फिर से अच्छा कर सकते हैं तो आप उनको भी रख सकते हो, मैं तो नहीं रखने वाला भाई। या तो मैं वार्नर को कैप्टन करके शुभमन को वाइस कैप्टन भी कर सकता हूँ। उसके लिए आपको टेलीग्राम पे अपडेट रहना पड़ेगा। फाइनल अपडेट के साथ आपको टीम मैं यहीं पे शेयर करूँगा। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लग रहा है, पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and thank you so much.